नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो में। स्वागत है आप सभी का चैनल bpsc Aspirant पे। ये वीडियो bpsc prelims के Test series के रिगार्डिंग बनाई जा रही है और इस वीडियो में मैं आप सभी से शेयर करूंगी कि bpsc prelims के लिए मैंने कौन-कौन से Test series यूज़ किए थे। तो इस वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले मैं बता दूं कि क्या-क्या डिस्कशन होगा आज के इस वीडियो में। तो पहला टॉपिक रहेगा कि कौन से Test series मैंने इस्तेमाल किए, दूसरा कि Test series kaise solve kre, और तीसरा कि सॉल्व करने के बाद हमें क्या करना है, और चौथा कि कम नंबर आ रहा है तो हमें क्या करना चाहिए और क्या होना चाहिए कम नंबर आने के बाद। ठीक है, तो पहले हम लोग चलते हैं Test series के नाम। ठीक है, Test series का पहला पा-, ये वीडियो का पहला पार्ट है Test series के नाम। तो इसमें मैंने जो किया था कि मैंने, अ, सेक्शनल मा-, अ, सेक्शनल Test series भी आते हैं मार्केट में, जैसे केवल हिस्ट्री के, केवल ज्योग्राफी और, अ, साइंस के अलग क्वेश्चंस, करंट अफेयर के अलग क्वेश्चंस, ऐसे आते हैं। तो मैंने सेक्शनल Test series नहीं लगाए थे, मैंने सिर्फ फुल लेंथ Test series ही लगाया था। ठीक है, आप चाहें तो आपके जो भी सब्जेक्ट, अ, कमज़ोर हैं, आपको भली भांति पता होगी कि आप किस सेक्शन में मजबूत हैं, कौन सा स्ट्रांग है आपका, कौन सा वीक है। तो आप चाहें तो ये कर सकते हैं कि जो भी सब्जेक्ट आपका वीक है आप उसके सेक्शनल टेस्ट लगा सकते हैं। ठीक है, मैंने नहीं लगाया था। अ, सेक्शनल टेस्ट लगाने के जगह पे मैंने घटना चक्र के एमसीक्यू ही सॉल्व कर लिए थे। ठीक है, तो मैं नाम आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूँ। पहला जो Test series है जो मार्केट में सबसे ज़्यादा चलती है, हर स्टूडेंट के पास होता है, आप सभी को पता होगा, आप लोगों ने भी इस्तेमाल किया होगा, वो Test series है ये आस्था की फुल लेंथ Test series. तो ये पहली Test series है जिसे मैंने लगाया था। इसमें लगभग चार या पाँच Test series आए हुए थे। मेरे पास फ़िलहाल अभी चार हैं, 67 bpsc को के रिगार्डिंग ये चार Test series हैं। पांचवा अगर आया होगा तो कहीं रख दिया होगा मैंने, बाकी अभी तो चार हैं। तो पहला Test series ये आस्था आई का हो गया। इसके फुल लेंथ आपको लगाने हैं। आपकी इच्छा हो तो आप इसके सेक्शनल टेस्ट भी लगा सकते हैं। सब्जेक्ट पे डिपेंड करता है कि आपका स-, कौन सा सेक्शन मजबूत है या फिर कौन सा सेक्शन कमज़ोर है, आप उसके अकॉर्डिंग चूज़ कर सकते हैं कि आपको लगाना है या नहीं लगाना है। ठीक, दूसरा जो Test series है वो मैंने, अ, परीक्षा मंथन का लगाया था। ये परीक्षा मंथन की बुक भी काफ़ी चर्चित है, आप सभी को पता होगा। तो ये दूसरी Test series है। पहला आस्था आई हो गया और दूसरा ये परीक्षा मंथन। ठीक, इसके भी मैंने सारे फुल लेंथ टेस्ट ही लगाए थे। इसके भाग वन में शायद, अ, सेक्शनल, अ, Test series हैं, भाग दो मेरे पास है, मैं कंफर्म नहीं हूँ, लेकिन भाग दो में, अ, फुल लेंथ Test series है, तो इसीलिए मैंने भाग दो ही लिया था शायद, क्योंकि अभी एक दो महीने हो गए हैं तो मुझे एग्जैक्ट याद नहीं है कि भाग दो में क्या था और मैंने क्यों नहीं लिया है। तो जहाँ तक मुझे याद है कि भाग दो में फुल लेंथ Test series थे, इसीलिए मैंने इसे लिया था। आप लोग जाके अभी मार्केट में देख सकते हैं कि इसमें इस, अ, इसमें अपडेशन भी आ रहा होगा, तो आप लोग ले सकते हैं फुल लेंथ Test series. ठीक है, तो ये दूसरा हो गया, पहला आस्था आईएएस, दूसरा परीक्षा मंथन। तीसरी जो Test series थी वो ये घटना चक्र की एक पुस्तक आती है, ठीक है। घटना चक्र के बहुत सारे पुस्तक आते हैं, उसमें ये Test series लग, निकाला था इन लोगों ने। bpsc प्रारंभिक परीक्षा हेतु इन्होंने निकाला था टोह सीरीज़ करके, ठीक है, टोह सीरीज़। ये बुक मुझे बहुत अच्छी लगी थी। इसमें टोटल दस प्रैक्टिस सेट थे, फुल लेंथ थे सारे, तो इसीलिए मैंने इसे ले लिया था। तो ये तीसरी Test series थी जो कि मैंने लगा आ, मैं लगा रही थी सिक्सटी सेवन bpsc के लिए, ठीक है। तो तीन हो गए, आस्था आईएएस, परीक्षा मंथन और ये घटना चक्र की टोह सीरीज़। तो आप लोग आप लोग भी ये तीनों Test series लगा सकते हैं। आपकी इच्छा हो तो आप सेक्शनल भी लगा सकते हैं, मैंने सिर्फ फुल लेंथ लगाया था। और सेक्शनल लगाने के जगह पे मैंने घटना चक्र के एमसीक्यू सॉल्व कर लिए थे, मतलब उसका रिवीजन कर लिया था बार बार, ठीक है। तो ये पहला हमारा टॉपिक कंप्लीट हो गया कि कौन-कौन से Test series मैंने लगाए थे। दूसरा है कि कैसे सॉल्व करना है। तो उसका आपको ये करना है, आप एग्ज़ाम देने जा रहे हैं उससे पहले आपको प्रिपेयर कर होना है कि आप प्रॉपर एग्ज़ाम के लिए तैयार हैं या नहीं। बहुत सारे लोग ऑफलाइन Test series लगाते हैं, वो बहुत अच्छी बात है। अगर आप सक्षम हैं, आपकी इच्छा है तो आप लगा सकते हैं। अगर सक्षम नहीं है तो आप घर पे भी वैसा माहौल बना सकते हैं। आप जहाँ जिस कमरे में पढ़ते हैं वहाँ आप प्रॉपर दो घंटे के लिए सबसे अलग हो जाइए और फिर आप दो घंटे का टाइमर सेट कर दीजिए और आप वैसे सॉल्व कर सकते हैं। नहीं तो फिर आप लाइब्रेरी जाते हैं तो वहाँ पे जाके भी दो घंटे का सेट आप लोग सॉल्व कर सकते हैं, टेस्ट पेपर सॉल्व कर सकते हैं। ये हो गया, मतलब प्रॉपर आपको एग्ज़ाम लाइक कंडीशन में बैठ के देना है, तभी आप जाके bpsc exam में अच्छे से परफॉर्म कर सकते हैं। क्योंकि जो एग्ज़ाम अभी कैंसिल हुआ है सिक्सटी सेवन bpsc का, आप लोगों ने पैटर्न देखा होगा, उसके क्वेश्चंस देखे होंगे। ऐसा नहीं है कि वो मतलब सिंपल से क्वेश्चन जैसे लोगों को लगता है कि bpsc बहुत आसान है अदर स्टेट के एग्ज़ाम के मुकाबले, तो ऐसा कुछ नहीं है। पैटर्न चेंज कर रही है bpsc, हालत सबकी ख़राब होने वाली है, तो आपको प्रॉपर तैयारी करके जानी है, एग्ज़ाम लाइक कंडीशन में Test series solve करना है, ठीक है। तो पहला काम हो गया कि आपको एग्ज़ाम लाइक कंडीशन में सॉल्व करना है। दूसरा कि आपको टाइमर सेट करके सॉल्व करना है, ठीक है। दो घंटे का वहाँ पेपर होता है, आप कोशिश कीजिए एक पैंतालीस या एक पचास में सॉल्व करने का। दस मिनट पंद्रह मिनट कम ही लेके चले घर पे, रूम पे, लाइब्रेरी में, तो बेहतर होगा। क्योंकि वहाँ फिर आपको साइन करना है या फिर थोड़े थोड़े डिस्टर्बेंस, आप मान के चलिए कि वहाँ दस मिनट होगा ही डिस्टर्बेंस एग्जाम हॉल में। मतलब डिस्टर्बेंस इन द सेंस कि आप एक्स्ट्रा ले के चलिए कि आप इतना तैयार हो जाएं कि एक घंटा पचास मिनट में आप अच्छे से सॉल्व कर सकें। उससे क्या होगा, दस मिनट एक्स्ट्रा आपको मिल जाएगा, आपकी प्रैक्टिस वन फिफ्टी की रहेगी तो वहाँ पे दस मिनट एक्स्ट्रा मिलेगा आपको, तो वो आपके लिए वेल एंड गुड है ना। और बस यही हो गया। और तीसरा काम कर सकते हैं कि बहुत सारे Test series में ओ एम आर नहीं रहता, तो हम लोग क्या करते हैं ना, पेज पे लिख लेते हैं, जैसे पहला का ए, दूसरा का बी, तीसरा का डी, ऐसे करके हम लोग आंसर लिखते हैं, उसके बाद में मिलाते हैं, ठीक है। तो उसके जगह पे हम लोग क्या कर सकते हैं, ओ एम आर सीट भी मिलती है मार्केट में, तो आप वो निकलवा लीजिए। एक किसी कोचिंग की मिल गई, आप उसका जीरोक्स करवा लीजिए अगर दूसरे कोचिंग का नहीं मिल रहा। जैसे ये टो सीरीज़ में दिया हुआ है, इसमें ओ एम आर सीट दिया हुआ है, ठीक है। हाँ, इसमें ओ एम आर सीट दिया हुआ है। तो आपको अगर किसी Test series में ओ एम आर सीट नहीं मिल रहा है तो किसी दूसरे Test series का ओ, आ, किसी दूसरे Test series का ओ एम आर आप जीरोक्स करके निकलवा सकते हैं, उसकी हार्ड कॉपी, और उसका इस्तेमाल कीजिए। फिर उससे क्या होगा, आपको वो जो गोला रंगने की प्रैक्टिस होती है ना, उसमें बहुत लोग गड़बड़ कर देते हैं, किसी का बाहर निकल गया या फिर किसी का हो गया प्रेशर में बी डालना है उसको और प्रेशर के कारण डी भर दिया उन्होंने। ऐसा मेरे साथ भी हो चुका है। सिक्सटी फोर्थ और आई थिंक सिक्सटी फिफ्थ में मेरे साथ हुआ था एक क्वेश्चन में, एक या दो क्वेश्चन में। तो बेहतर होगा कि आप ओ एम आर सीट पे सॉल्व करें, ठीक है। कैसे सॉल्व करना है उसके भी तीन पॉइंट बता दिए मैंने। एग्जाम लाइक कंडीशन, दूसरा कि टाइमर सेट करना है प्रॉपर दो घंटे का, तीसरा कि ओ एम आर सीट पे आपको सॉल्व करना है, ठीक है। तीसरा टॉपिक आता है सॉल्व करने के बाद हमें क्या करना है। अब सॉल्व तो कर लिया हमने, टेस्ट पेपर मिला भी लिया कि मेरे इतने नंबर आ रहे हैं, अब उसके बाद क्या करना है, ठीक है। पहले पहला पॉइंट है कि जो क्वेश्चन गलत हुआ है उसको आप नोट कीजिए, ठीक है। जो क्वेश्चन गलत हुआ है आपको अब Test series का बेनिफिट कब मिलेगा, जब आप अच्छे से उसका यूटिलाइज करेंगे ना, उसको एनालिसिस करेंगे कि कहाँ पे आपकी कमी है, कहाँ पे क्या है। तो पहला काम आपको करना है, जो क्वेश्चन गलत हुए हैं उसको आंसर सहित एक ए फोर शीट पे या फिर एक पतली सी कॉपी बना लीजिए, पतली सी, ज़्यादा मोटी बनाने की आवश्यकता नहीं है। जो पाँच रुपये की कॉपी हम हम लोगों के स्कूल टाइम में आती थी, उतनी पतली कॉपी आप ले लीजिए कोई भी और उसको बना लीजिए और उसमें जो क्वेश्चन गलत हुए हैं उसको नोट कीजिए। दूसरा है कि आप जिस सेक्शन में वीक हैं, अगर आप फुल लेंथ का Test series solve कर रहे हैं तो आपको पता चल जाएगा कि कौन सा सब्जेक्ट आपका कमज़ोर है, किसमें आपकी पकड़ बहुत अच्छी है और किसमें थोड़ा सा काम करने की ज़्यादा आवश्यकता है। तो जिस सेक्शन में आप वीक है ना, आपको ये पता करना है कि कौन सा सब्जेक्ट आपका कमज़ोर है, जाके उसी दिन आपको उसे रिवाइज़ करना है। मान लिया कि दो घंटे हो गए, आधे घंटे का एक घंटे का ब्रेक लिया, उस ब्रेक के बाद फिर आपको जाके वो क्वेश्चन रिवाइज, वो सेक्शन, वो सब्जेक्ट वो रिवाइज कर लेना आपको, ठीक है। उसके बाद है जो सब्जेक्ट आपका आपका कमज़ोर है वो पॉइंट आउट कर लिया आपने, उसके बाद उससे रिलेटेड एमसीक्यू सॉल्व करना है आपको। एमसीक्यू सॉल्व करने के लिए मैंने पहले भी बताया कि घटना चक्र में जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से रिलेटेड बुक आती है आप उसका सहारा ले सकते हैं। मान लीजिए किसी का साइंस सेक्शन वीक है तो वो जाके घटना चक्र का साइंस सेक्शन का, का एमसीक्यू रिवाइज कर सकते हैं। और साइंस सेक्शन में फिजिक्स कमज़ोर है तो फिजिक्स के आप एमसीक्यू लगा लीजिए, ठीक है, ये कर लेना है। तो इसमें हो गया चार पॉइंट बता दिया मैंने कि जो क्वेश्चन गलत हुए हैं उसको नोट करना है, पहला पॉइंट ये हो गया। दूसरा कि आपको पॉइंट आउट करना है कौन सा सब्जेक्ट आपका वीक है। तीसरा कि उसका रिवीजन करना है, ठीक है। और चौथा उससे रिलेटेड एमसीक्यू सॉल्व करना है, ठीक है। तो चार पॉइंट हो गए टोटल। अब उसके बाद क्या करना है, इसमें एक और पांचवा पॉइंट मैंने जोड़ा है कि अब लगभग एग्ज़ाम से दस दिन पहले या फिर एक सप्ताह पहले तक हम लोगों के Test series कंप्लीट हो जाने चाहिए, क्योंकि उस समय तक मार्केट में सारे Test series आ भी जाते हैं और एक सप्ताह पहले रिवीजन ही चल रहा होता है मात्र। ऐसा नहीं है कि आप नई चीज़ें पढ़ रहे हैं एक सप्ताह पहले। तो आपको क्या करना है कि दस दिन या सात दिन पहले आपको एग्ज़ाम से दस दिन या सात दिन पहले आपको एक घंटा रोज़ निकालना है। आपने जो भी Test series solve किया है उसका रिवीजन एक घंटा आपको करना ही करना है। और आपने जो कॉपी बनाई होगी पतली, उसका रिवीजन करने में कितना दस से पंद्रह मिनट लगेगा, हार्डली आधे घंटे लगेंगे, तो डेढ़ घंटे कर लो आप। आप अपनी सहूलियत के हिसाब से बना लीजिए। मैंने बोला है कि एक घंटे रिवीजन करना है तो उससे बहुत फ़ायदा होगा। आप चाहें तो उसको डेढ़ घंटे कर सकते हैं, चाहे तो दो घंटे कर सकते हैं। आपका समय है, आपको यूटिलाइज कैसे करना है ये आपको निर्धारित करना है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा तीसरा पॉइंट कि सॉल्व करने के बाद क्या करना है। अब उसके बाद अंतिम पॉइंट जो आता है कि किन्हीं के नंबर बहुत अच्छे आ रहे होंगे और किन्हीं के नंबर अच्छे नहीं आ रहे होंगे, किन्हीं के बीच बीच वाले नंबर आ रहे होंगे, ठीक है। तो जिनके नंबर अच्छे आ रहे हैं अति उत्साहित नहीं होना है, अपनी तैयारी उसी रफ्तार से बनाए रखनी है। और जिनके कम नंबर आ रहे हैं तो उन्हें ये ध्यान रखना है कि ये Test series आपके अभ्यास मात्र के लिए है, ये आपका bpsc का क्वेश्चन पेपर नहीं है, ठीक है। आप ये Test series इसलिए लगा रहे हैं ताकि आप मजबूत हो सकें। आपने ये Test series उठाया जैसे ही, यानी आप में वो ललक है कि आप अपने कमज़ोर पक्ष को सुधारना चाहते हैं, तो उसमें नेगेटिव नहीं होना है, डीमोटिवेट नहीं होना है। Test series का प्रॉपर फ़ायदा तभी होगा जब आप उसका सकारात्मक रूप में इस्तेमाल कर सकें, ठीक है। नेगेटिव होने से कुछ नहीं होता, बल्कि आप अपना नुकसान करेंगे। तो बस यही था कि आपको Test series कैसे इस्तेमाल करना है, कौन कौन सी Test series लगानी है, मतलब जो मैंने लगाए थे, अगर आपकी इच्छा है तो आप उस पर जा सकते हैं। बाकी अदर भी आप अदर भी ऑप्शन हैं आपके पास, आपको आपकी इच्छा है तो आप ऑफलाइन ट्राई कर सकते हैं। अगर आप अफोर्ड नहीं कर सकते हैं ऑफलाइन Test series तो फिर आप रूम पे बैठ के कर सकते हैं। प्रॉपर सेपरेट हो जाइए सभी के सभी से, घर घर के घर में रहते हैं तो घर वालों से थोड़ा सा दो घंटे की दूरी बना लीजिए, डिस्टर्बेंस सब काट दीजिए और फिर उसके बाद आप सॉल्व कीजिए। लाइब्रेरी जाते हैं तो लाइब्रेरी में दो घंटे सॉल्व कर लीजिए, ठीक है। और बाकी क्या क्या करना है वो तो मैंने वीडियो में बता ही दिया। तो इस वीडियो में यही था, ये ये वीडियो Test series के रिगार्डिंग था। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसका इम्प्लीमेंटेशन अपने लाइफ में कीजिएगा, अपनी तैयारी के दौरान कीजिएगा। लाइफ में इन द सेंस प्रिपरेशन वाली जो लाइफ है, ठीक है, ये वैसी वाली लाइफ की बात नहीं कर रही हूँ मैं, नॉर्मल लाइफ की नहीं बोल रही हूँ, प्रिपरेशन वाली लाइफ में, ठीक है। तो बस इस वीडियो में यही था। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए। और कैसा लगा ये वीडियो इस बारे में कमेंट भी ज़रूर कीजिए। बाकी मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखें। धन्यवाद।